हेलो हेलो नमस्कार और स्वागत है आप सबका इंडी मसाला पॉडकास्ट के एक नए एपिसोड में। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Amit Shekhar Indie Masala. Indie Masala podcast जहां हम बात करते हैं माइंड, बॉडी और सोल की, और Indie Masala podcast more life each day. आज की टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, बॉडी के रिलेटेड है। आज हम बात करने वाले हैं हमारे गट के बारे में, हमारे Gut Health के बारे में, कैसे Bacteria, fungi और बहुत सारे अलग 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 माइक्रोब्स मिल करके हमारे गट में चार पांच तरह के अलग अलग काम करते हैं। जैसे Nutrition है, जैसे हमारा मूड है, जैसे हमारी immunity है। इतनी वास्ट टॉपिक है ये और इतनी एक्साइटिंग टॉपिक है कि हम इसमें बहुत सारी चीज़ों में नहीं जाके आज केवल गट और Nutrition का जो संबंध है उसके ऊपर में बात करेंगे। बट उसके पहले मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताना चाहता हूँ। हमारी जो बॉडी है बड़ी बड़ी डाइवर्स माइक्रोबाइबियल माइक्रोबियल कम्युनिटी होती है और जो ह्यूमन Gut Bacterias हैं और जो बायोम है उसमें एक हज़ार से अलग अलग स्पीसीज़ की Bacterias होती हैं। और जैसे हम अगर रेशियो देखने जाए तो वन इज़ टू वन का रेशियो होता है हमारी बॉडी में। तो टोटल थर्टी एट ट्रिलियन सेल्स हमारे ह्यूमन सेल्स हैं, thirty nine trillion bacterias, viruses, fungi ये सब मिल करके हमारे ऊपर हैं। ये हमारे Gut Health और हमारे digestion को बहुत बहुत प्रभावित करते हैं। आ, हमारे शरीर में बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स बनाते हैं। हाँ, तो हमेशा खाली एंटीबायोटिक खाना अच्छी बात नहीं है, ये हमारे इम्यून सिस्टम को भी बहुत बहुत प्रभावित करते हैं। There is something called gut brain axis, इसके बारे में अलग से बात करेंगे, कैसे हमारा पेट और हमारे ब्रेन से, मालूम है आपको, आपके पेट को आपका दूसरा ब्रेन कहा जाता है, क्योंकि स्पाइनल कॉर्ड से भी ज़्यादा नर्व सेल्स आपके पेट के अंदर में होते हैं। शरीर के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, मूड के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, मैं उधर जा रहा हूँ, बट सेरोटोनिन सबसे ज़्यादा गट में बनती है जो आपके मूड को रेगुलेट करती है। आपकी बॉडी के जो microbiome रेगुलेशन और कैसे आपकी वेट ऊपर नीचे होती है, इसके ऊपर भी आपके जो Bacterias हैं उनका बहुत बहुत बड़ा हाथ है। और आपकी जो microbiome डेवलप होती है वो आपके एकदम शुरुआत के समय से हो जाती है। तो जो बच्चे सिजेरियन सेक्शन से पैदा होते हैं वर्सेस जो वेजाइनल रूट से निकलते हैं, तो वेजाइनल रूट से निकलने वाले बच्चों में ज़्यादा अच्छी microbiome पाई जाती है as compare to the peop the kids who are born through the C section, जिसमें वो सीधे माँ के पेट से निकल के और बैक्टीरियल इन्वायरमेंट जो हॉस्पिटल का होता है उसमें आते हैं और उस उनकी बॉडी में उनकी immunity लॉन्ग टर्म में आ, कम देखी गई है। हालांकि रिसर्च इन सब चीज़ों के ऊपर में चालू रहती है। आपका डिसीज़ के लिए रिस्क जो होता है, तो कई बार ये भी देखा गया है कि ये जो Gut microbiome है ये बड़ा ही इंडिविजुअल होता है। दो भाई एक घर में रहने वाले दो अलग अलग लोगों के Gut microbiome सिमिलर हो सकते हैं, बिल्कुल सिमिलर नहीं होते। इट्स लाइक डीएनए बिल्कुल अलग अलग होता है। आप किस दवाई को कितनी अच्छी तरह से पचा पाते हैं या कोई दवाई आपके शरीर के ऊपर काम करेगी ना करेगी, इन सब चीज़ों के ऊपर भी Gut microbiome का बहुत बहुत हाथ होता है।
ज़्यादा उन सब चीज़ों की डिटेल में ना जाते हुए आपको मोटा मोटा वापस रिपीट करना चाहूँगा कि आपके शरीर में भगवान ने आपको जितने हमारे मनुष्य वाले सेल दिए हैं, कोशिकाएँ दी हैं, उतनी ही आप हमारे शरीर के ऊपर में हम Bacteria, viruses, अलग fungi और प्रोटोजोआ, archaea, प्रोटिस्ट, इन सबको लेके चल रहे हैं। तो हमारी जो शरीर है ये हमारी एक पूरी कॉलोनी हम लेके चलते हैं। अब देखिए इसमें अलग अलग तरह से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा कहाँ Gut microbiome में तीस से चालीस ट्रिलियन बैक्टीरियाज पाए जाते हैं। आ, ये स्किन के ऊपर पाए जाते हैं, जो स्किन microbiome अलग से बोला जाता है। Gut जब भी मैं बोलूँ ना तो मुंह से लेकर के और जहाँ से हमारा खाना निकलता है एनस, वहाँ तक उसको Gut microbiome बोलते हैं। स्किन के ऊपर में बहुत सारे Bacteria एक ट्रिलियन रहते हैं। ओरल microbiome जो हमारे मुंह है उसके अंदर में दस बिलियन से लेकर एक सौ बिलियन तक के Bacteria और अलग अलग दूसरे ऑर्गेनिजम्स रह सकते हैं। नेसल एंड रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, नाक और जो सांस की जो तंत्रिका है उसमें दस से सौ बिलियन तक रहते हैं। यूरोजेनाइटल microbiome, खासकर जो महिलाएं हैं उनमें ज़्यादा माइक्रोब्स पाए जाते हैं वजाइना में कंपेयर टू द मेल्स। और कहाँ होते हैं? कान में होते हैं, आंखों पे होते हैं और अलग अलग जगहों पे। तो याद रखें हमेशा वन इज टू वन का रेशियो है हमारा Bacteria, वायरस, fungi इन सबसे रिलेशन के समय में। तो आज की हम बात करने वाले खाली digestion के ऊपर, Nutrition के ऊपर में। Bacteria हमारे बॉडी में क्या क्या करता है? digestion में मदद करता है, साथ के साथ digestion किन चीज़ों के, फाइबर्स की, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स की, इसेंशियल जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो हमारे शरीर में बनाता भी है हमारे फ़ायदे के लिए, उसके बारे में बात करेंगे। ये हमारी बॉडी की metabolism को मेंटेन करता है। हालांकि रिसर्च चालू है। अब आप और हम हमेशा Bacteria को खतरनाक मानते हैं, Bacteria को मार दो, Bacteria को हटा दो। ये हमारे शरीर की रक्षा डेंजरस पैथोजन से भी करते हैं। ये एक तरह का हमारा जो पेट है ना, हमारा जो Gut microbiome है, ये एक तरह का जंगल है और इस जंगल में अलग अलग तरह के प्लांट्स हैं। अब उस प्लांट से भरे जंगल में कोई नया प्लांट जाके अपनी सर्वाइवल की कोशिश करता है तो उसको हटा दिया जाता है। That is the way how it protects. Key role digestion of complex carbohydrates और फाइबर। अब देखिए हमारी जो ह्यूमन एंजाइम्स हैं, जो कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं, वो एक हद तक ही कार्बोहाइड्रेट्स और फाइबर्स को पचा पाती हैं। उसके बाद ये अनपचा हुआ कॉम्प्लेक्स कार्ब्स एंड फाइबर्स हमारे कोलोन में पहुंचते हैं, जहां पे कॉलोनीज होती हैं बैक्टीरियाज की। और ख़ासकर फर्मिक्यूटिस और बैक्टीरियोडेटस फाइला के जो Bacteria होते हैं वो इनको फर्मेंट करते हैं और उनको चेंज करते हैं किस चीज़ में, शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स में। जी हाँ, short chain fatty acids like butyrate, acetate and propionate. अब ब्यूटायरेट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कोलोन की जो Bacteria उनको तो एनर्जी देता है, उसके साथ ये Gut की इंटेग्रिटी को मेंटेन करता है और हमारे शरीर में सूजन को कम करता है, और साथ के साथ इसके एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज भी रिसर्च चालू है।
<clears throat> एसीटेट एसीटेट कोलेस्ट्रॉल के metabolism में क्या रोल है, इसके ऊपर रिसर्च चालू है। हालाँकि ये डेफिनेटली फैट metabolism में काम करता है और बाकी दूसरे Bacteria को एज अ फूड एसीटेट से मिलता है। प्रोपियोनेट ये हमारी लिवर यूज़ करती है और शायद इंडिकेशन है कि हमारे लिवर जो ग्लूकोज की जो metabolism है उसमें और इंसुलिन की सेंसिटिविटी में प्रोपियोनेट का हाथ हो सकता है। तो आपकी बॉडी में कितना ब्यूटायरेट, एसीटेट, प्रोपियोनेट बन रहा है डिपेंड करता है आपकी बॉडी में कितने अच्छे Bacteria, कितने बुरे Bacteria हैं उसके ऊपर। अब जहां विटामिन की बात आती है, विटामिन के डायरेक्टली Bacteria के द्वारा हमारे बॉडी में बना जाते हैं। Most of the vitamin B twelve वो अलग अलग तरह के जो Bacteria हैं वो हमारे बॉडी में इन विटामिन का सिंथेसिस करते हैं। अभी एक और चीज़ है, जो प्रोटीन्स और अमाइनो एसिड्स जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में डाइजेस्ट नहीं हो पाए, ब्रेक डाउन नहीं हो पाए, वो भी जब कोलोन में जाते हैं तो वहाँ से मतलब ऐसा है कि कोई भी चीज़, कोई भी वस्तु जो हमने आप खाई है और जो बॉडी के अंदर में है वो उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन किया जाए। अब इसके दो तरफ के फ़ायदे होते हैं। एक तो जब भी आपको Nutrition की कमी होती है, आ, खाने की कमी होती है, तो दिस इज़ फैंटास्टिक वे कि हम न्यूट्रिएंट्स पूरा निकाल लें और शरीर उसको इस्तेमाल कर पाए। इसका दूसरा फ़ायदा और नुकसान ये हो सकता है कि आप ज़्यादा खा रहे हैं पर आपके जो Bacteria है बड़े हार्ड वर्किंग हैं और वो इतना ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स डिराइव करते हैं, निकालते हैं और जमा करते हैं उसको हमारी बॉडी में कि वो मोटापे की तरफ भी हमको ले जाता है। तो जहाँ आपकी Gut microbiome और ओबेसिटी का connection बहुत बहुत क्लियर है। मैं एक एग्जाम्पल बताना चाहूँगा। साइंटिस्ट ने दो एक ही प्रजाति के चूहे, एक ही स्पीसीज के चूहों में एक चूहा जो मोटा था और एक चूहा जो पतला था, तो पतले चूहे के पेट में मोटे चूहे का फीकल मटेरियल जो Gut होता है ना, Gut microbiome, उसको ट्रांसप्लांट किया। एक ही खाने में दोनों एक ही तरह का खाना खाते थे, एक मोटा था एक पतला था। Gut microbiome ट्रांसप्लांट होने के बाद, फीकल ट्रांसप्लांट होने के बाद ये पतला वाला चूहा भी वही उतना ही खाना खा के मोटा होने लग गया। तो रिसर्च है इन सब चीज़ों के ऊपर मैं चालू। हमारी जो फैट की metabolism है उसकी मॉड्यूलेशन में भी हमारे Gut का क्या हाथ है, इसके ऊपर मेरी रिसर्च चालू है। हालांकि एक Bacteria जिसका नाम अक्सर बहुत सारे जो फंक्शनल मेडिसिन की बात करने वाले हैं, Gut microbiome की जो समझ रखने वाले उनको लोग वो बोलते हैं अक्सर एक्करमेंसिया म्यूसिनिफिला। एक्करमेंसिया म्यूसिनिफिला हमें पोमोग्रेनेट अनार से मिलती है और आपको याद होगा हिंदी कहावत, एक अनार सौ बीमार उनको ठीक करने की capacity. So this is very very powerful Akkermansia muciniphila. ये म्यूसिन प्रोडक्शन, जो म्यूकस प्रोडक्शन होता है बॉडी में हमारे, उसमें मदद करता है। एंड बाइफिडोबैक्टीरियम, ये दोनों मिलके हमारे शरीर में जो सूजन है, जो जो इन्फ्लेमेशन है, जो आपके डॉक्टर्स बोलते हैं ना कि इनका इन्फ्लेमेटरी मार्कर चेक करो, सी रिएक्टिव प्रोटीन चेक करो, इनका सी के पी चेक करो, तो वो जो हमारी बॉडी में कंटिन्यूस चलता रहता है। इन्फ्लेमेशन कहाँ से आती है? जो ऑक्सीडेशन हो रही है तो फ्री रेडिकल्स रिलीज हो रहे हैं and that is causing inflammation across the body, उसको कम करती है। बॉडी वेट और आपके मेटाबॉलिक रेट जो है उसके ऊपर में भी Akkermansia muciniphila and bifidobacteria का रोल देखा गया है। साथ के साथ डिटॉक्सिफिकेशन करना, बॉडी में बहुत सारी जो वेस्ट मटेरियल होते हैं उनको भी साफ सफाई करना, आपकी एपेटाइट कैसी रहेगी, भूख लगी, मतलब भूख आपको लग रही है, Bacteria को लग रही है, एनर्जी बैलेंस बॉडी की कैसी होगी वो, साथ के साथ लास्ट में पैथोजन से बाहर से जो Bacteria आते हैं उनसे भी बचाने की कोशिश करते हैं। तो बहुत ज़्यादा हाथ धोना, बहुत ज़्यादा साफ सफाई और बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक के यूज़ से हमें हम microbiome को नुकसान पहुंचाते हैं। कल मैं कोशिश करूंगा microbiome, Gut microbiome और हमारे मूड का क्या connection, इसके बारे में बात करेंगे और शायद हम इसके बारे में बात करेंगे प्रोबायोटिक फूड कैसे हमें अच्छा Health प्रदान करती है। इंटरेस्टिंग लगी टॉपिक तो ज़रूर शेयर कीजिए अपने लोगों के साथ और बाकी मिलते हैं कल और डिटेल के साथ। Bye bye, take care.